नमस्कार, Capital TV का खास शो Maharashtra फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Maharashtra में शिवसेना किसकी, इस पर जमकर लड़ाई जारी है। शिवसेना पर हक और शिवसेना का सिंबल किसका, इस पर Uddhav Thackeray और Eknath Shinde आमने सामने हैं। ये लड़ाई अब भारतीय निर्वाचन आयोग यानी Election Commission में है और शिवसेना के नाम और निशान पर अब 30 जनवरी को सुनवाई करेगा Election Commission. लंबी चली बहस के बाद EC ने दोनों पक्षों से 30 जनवरी तक अपनी दलीलें लिखित रूप में जमा करने के लिए कहा है। मतलब अब समय नजदीक आ गया है शिवसेना पर जारी लड़ाई का फैसला आने का। तो फैसला क्या होगा, फैसला किसके हक में आएगा, इसी पर आज आपको बड़ी जानकारी देंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या शिवसेना को लेकर जो लड़ाई पिछले कई महीनों से जारी है उसका एंड होने वाला है अब?
धन्यवाद। देखिए, अब एंड होने वाला है और ये संभावना जताई जा रही है कि बीएमसी का जो चुनाव होगा उसमें Eknath Shinde की जो शिवसेना का गुट है वो शिवसेना का असली हकदार और उसी के सिंबल पर बीएमसी का चुनाव लड़ा जाएगा, क्योंकि February में ये फैसला आ जाएगा।
जी। हम्म।
चुनाव आयोग ने दोनों पक्ष की दलीलें सुन ली है। अब दलीलों के बाद लगभग ये माना जा रहा है कि फैसला सुरक्षित रख लिया गया है और उसके बाद अब इन लोगों से लिखित तौर पर अपनी दलीलें पेश करने की बात कही गई है। यानी कि ये लिखित तौर पर देंगे कि हमारे पास कितने विधायक हैं, कितने सांसद हैं, संगठन में कितने लोग हैं। अब चुनाव आयोग को इसमें कोई कंफ्यूजन पहले भी नहीं थी, इसलिए Uddhav Thackeray का गुट इसी डर से कि चुनाव आयोग का जो फैसला है वो पहले के क्राइटेरिया के अनुसार ही होगा, जैसे दूसरी पार्टियों के लिए होते रहे फैसले उसी तरीके के फैसले इसमें भी होंगे।
जी। हम्म।
तो इसलिए ये लोग सुप्रीम कोर्ट गए थे कि इतनी जल्दीबाजी में चुनाव आयोग फैसला न करे। सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी।
जी।
ऐसे रोक इस बात के लिए नहीं लगाई थी कि चुनाव आयोग इस पर कोई संज्ञान ही न ले, क्योंकि उपचुनाव होने थे और उपचुनाव से पहले चुनाव आयोग के सामने एक बड़ी चुनौती थी कि दोनों गुट जब चुनाव में शामिल हो रहे हैं तो इनको कोई ना कोई सिंबल देना ही पड़ेगा।
हम्म।
इसलिए दोनों से मांगी गई दलीलें दी गई और उसके बाद थोड़े समय के लिए यह माना गया कि इस पर अभी रोक लगाए जाने चाहिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है।
जी। हम्म।
और Uddhav Thackeray के गुट का मानना था कि जो 16 विधायकों को हमने किया है कि स्पीकर ने जिसको निलंबित किया और जिसकी सदस्यता खत्म की जानी है उसके बाद इसके ऊपर फैसला हो, क्योंकि उनको लग रहा था कि 16 विधायक अगर Eknath Shinde के गुट से खत्म हो जाएंगे, उनकी सदस्यता खत्म हो जाएगी, तो उसके बाद फैसला उनके हक में आ सकता है।
जी।
विधायकों की संख्या को लेकर चुनाव आयोग में जो इन्होंने पहले से बयालीस पन्नों की एक दलील दी थी, उसमें सारी की सारी कंफ्यूजन वाली बातें थी। ये Uddhav Thackeray के गुट ने चुनाव आयोग में स्वीकार भी किया है। उसका मानना है कि हम हमारे पास पहले पता ही नहीं था कि हमारे गुट में कितने विधायक हैं, कितने सांसद हैं। ऐसे अभी भी उनको पता नहीं है कि उनके गुट में कितने विधायक और सांसद हैं। उनको भरोसा तीन ही लोगों पर है, एक खुद के ऊपर है, एक आदित्य ठाकरे के ऊपर है और तीसरे हैं जो संजय राउत के ऊपर है। क्योंकि संजय राउत वो दीमक है जो अब तक वो Uddhav Thackeray के पूरे परिवार को राजनीति से खत्म नहीं कर देता, चाट नहीं जाता है, वो बाहर नहीं जाएगा। तो इन तीनों के अलावा किसी के ऊपर भरोसा उनको नहीं है। लेकिन अभी वो फिर से इसी में जब नोटिस जारी किया गया कि भाई अब सुनवाई शुरू हो गई है, आप अपनी रिपोर्ट दीजिए कि आपके पास कितने लोग हैं, तो वो सारे लिस्ट सौंपे गए हैं जो अभी वर्तमान स्थिति में है। उसके बाद Eknath Shinde ने बताया कि हमारे पास विधानसभा में भी ज़्यादा विधायक हैं, संसद में भी हमारे पास ज़्यादा ही सांसद हैं। तो ऐसी स्थिति में संगठन की बात उठती है कि संगठन किसके साथ हो सकता है। जो शिवसेना का संविधान है उसमें भी संगठन सर्वोच्च माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में संगठन की जब बात होगी तो पहले फर्जीवाड़ा सामने आया Uddhav Thackeray का, जो Uddhav Thackeray ने कई जगह पर ब्लॉक लेवल पर, जिला लेवल पर पार्टी के कार्यकर्ताओं से दस्तखत करवा के जो पूरा का पूरा बंडल तैयार किया था, उसका फर्जीवाड़ा सामने आ गया कि आप कैसे साबित करोगे कि ये सारे कार्यकर्ता आपके हैं, क्योंकि चुनाव आयोग में कार्यकर्ता की लिस्ट नहीं सौंपी जाती है, पदाधिकारियों की लिस्ट सौंपी जाती है कि आपके पार्लियामेंट बोर्ड में कितने मेंबर हैं, आपके पार्लियामेंट कमेटी में कितने मेंबर हैं, आपके जो राज्य इकाई हैं वो कितने आपके साथ हैं। अगर राष्ट्रीय स्तर पर शिवसेना का गठन है तो कई राज्यों के जो अध्यक्ष हैं वो पहले ही शिंदे को सपोर्ट कर चुके हैं, बारह बारह राज्यों के एक बार समर्थन में आए थे। तो ऐसे में आपको बताना पड़ेगा स्टेट लेवल पर, उसके बाद Maharashtra में संगठन में कितने लोग आपके साथ हैं, जिला स्तर पर जिला इकाई के जो प्रमुख होते हैं, जिला अध्यक्ष होते हैं, वो कितने आपके साथ हैं। इन संगठनों के बारे में ही चर्चा की जा रही थी। लेकिन पहला मिशन तो उनका फेल हुआ वहां, जबकि ये सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई का बहाना बना रहे थे कि सोलह विधायकों की सदस्यता खत्म होगी, क्योंकि वहां पर भी ऐसा लग रहा है कि जो भी अब तक सुनवाई हुए हैं, जैसे भी रेफरेंस दिए जा रहे हैं शिंदे गुट के तरफ से, जो रेफरेंस दिए गए पहले के जजमेंट के, क्योंकि जजमेंट पर सुनवाई होती है कि पहले के किस, किस बेंच ने कैसा फैसला ऐसे मुद्दों पर दिए थे, तो जो उसके फैसलों के लिए जजमेंट के रेफरेंस दिए गए थे उससे कपिल सिब्बल बौखला गए थे।
जी, जी, जी। जी।
ये जजमेंट के रेफरेंस क्यों दिया जा रहा है, फिर से इस पे चर्चा शुरू हो जाएगी। हर जगह पर अलग-अलग स्थितियां होती है। सुप्रीम कोर्ट ने में ये सुनवाई के दौरान कहा भी गया कि ये कैसे हो सकता है कि एक जगह अगर ये लिखा हुआ है कि अगर स्पीकर को हटाने की प्रक्रिया चालू है तो उस समय आप किसी भी विधायक के ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत कार्रवाई नहीं कर सकते।
जी।
जब आप ही स्पीकर नहीं रहोगे उससे पहले आप किसी विधायक की सदस्यता कैसे खत्म कर सकते हो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और दूसरी बात यह है कि Eknath Shinde का कहना है कि जिस पार्टी के अगर टूटती है पार्टी तो जिसके पास सबसे कम विधायक और सांसद हों उसको अपनी पार्टी बनाने का अधिकार होता है। क्योंकि अगर शिवसेना की स्थिति देखें तो दूसरी पार्टियों की तरह नहीं है। जैसे दूसरी पार्टियों में टूट फूट होती है, बगावत होती है। अगर कांग्रेस से सचिन पायलट 18 विधायकों के साथ राजस्थान से हरियाणा जाते हैं तो वो बगावत करते हैं, क्योंकि उनके पास कांग्रेस के सिर्फ 18 विधायक थे। उन्हें अपनी पार्टी बनाने का अधिकार दिया जा सकता है, उन 18 विधायकों की सदस्यता खत्म कर दी जा सकती है। लेकिन यहां पर क्या हुआ, ज्यादा से ज्यादा यानी दो तिहाई से भी ज्यादा विधायक शिंदे के साथ थे और वो उस गुट का प्रधान है, अध्यक्ष बना। फिर उसके बाद वो सरकार बनाने के दावा पेश करते हैं, लेकिन फिर भी Uddhav Thackeray अपने इस्तीफे से पहले किसी भी स्तर पर वो विधानसभा बुलाते ही नहीं है, व्हिप ही जारी नहीं किया गया। अगर Uddhav Thackeray को लगता कि हम सरकार से इस्तीफा दे रहे हैं, सीएम पद से इस्तीफा दे रहे हैं, तो पार्टी बचानी है, जिसके बारे में पृथ्वीराज चौहान ने भी बोला था, कांग्रेस के नेता हैं, वरिष्ठ नेता ये लोग हैं, शरद पवार ने भी इन्हें सलाह दी थी। पहले तो ये लोग वहां के जो फंड थे उसका यूज करने के लिए, करप्शन के लिए खींचने की कोशिश कर रहे थे कि एक महीना और सरकार बच जाए ताकि फंड एलोकेशन कर दें। जो जो मंत्री थे अपने अपने सर्कुलर जारी कर रहे थे धड़ाधड़, जिस पर रोक लगाई गई थी। उसके बाद ये लोग, इनको लगा ही नहीं कि पार्टी भी हमारे हाथ से चली जाएगी, वो अपनी इज्जत बचाने के लिए इस्तीफा दे दिया। अगर इन्होंने इस्तीफा देने से पहले विधानसभा के सत्र बुलाए जाती, शिवसेना की तरफ से व्हिप जारी किया जाता और कहा जाता कि जो पार्टी के विरोध में वोट करेगा उसकी सदस्यता खत्म होगी।
मतलब नियमों को ताक पे रख के Uddhav Thackeray ने सारे काम किए हैं, जिसका खामियाजा भुगतना बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, तो इसीलिए खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट में 16 विधायक का जो सदस्यता खत्म होनी है उस पर भी शिंदे की जीत होगी।
जी जी। जी।
अब यहाँ चुनाव आयोग में जितने भी उदाहरण हैं, चाहे रामविलास पासवान की पार्टी, पशुपतिनाथ पारस और चिराग पासवान के बीच अगर विवाद चला तो पशुपतिनाथ पारस की जीत हुई, उनकी ही पार्टी को मेन पार्टी माना गया, वही केंद्र में मंत्री भी बने।
जी। जी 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 हाँ।
तो ऐसी स्थिति में ऐसा लग रहा है कि लगभग फैसला तैयार है। इंतजार क्या है? इंतजार है उस फैसले के आने का, इसीलिए बीएमसी चुनाव की घोषणा भी नहीं की जा रही है।
लेकिन अगर पक्ष में Eknath Shinde के फैसला आता है, जैसा कि आप समझा रहे हैं, तो ये तो Uddhav Thackeray के लिए बहुत बड़ा झटका होगा। बीएमसी चुनाव भी नजदीक है।
बिल्कुल यही झटका देने की तैयारी चल रही है, क्योंकि अभी बीएमसी चुनाव के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि भाई जल्द से जल्द कराई जानी चाहिए। दिसंबर के बाद की बात हुई थी, मौसम ठीक हो जाएगा उसके बाद कराए जाएंगे। इस बीच पीएम मोदी का दौरा भी हुआ और पूरी पृष्ठभूमि तैयार है, कभी भी घोषणा की जा सकती है। लेकिन ये उपचुनाव की तरह अभी भी अड़ंगा लगा हुआ था कि अगर इसी सिंबल से जो अभी अलॉट किया गया है चुनाव आयोग की तरफ से दोनों गुटों को, उस सिंबल पर लड़े या फिर शिवसेना के सिंबल पर शिंदे गुट लड़े, और इसके लिए ये इसी में जो सुनवाई चल रही है उसका इंतजार हो रहा है, क्योंकि अब शिवसेना के सिंबल पर ही शिंदे बीएमसी का चुनाव लड़ेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो निर्वाचन आयोग की ओर से दोनों पक्षों को अपनी दलीलें देने के लिए 30 जनवरी तक का समय दिए जाने के बाद अब ये माना जा रहा है कि फैसला जल्द आ सकता है। दोनों पक्षों ने अपने अपने दस्तावेज, सबूत और तर्कों को आयोग के सामने पेश कर दिए हैं। तीन अलग-अलग दिन हुई सुनवाई में निर्वाचन आयोग के सामने शिवसेना के दोनों गुटों ने अपनी दलीलें पूरी कर ली हैं, पर लगता है शिवसेना को लेकर Uddhav Thackeray को बड़ा झटका लगने वाला है, जिससे Uddhav Thackeray पूरी तरह से बर्बाद हो जाएंगे। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।